अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। बहुत दिन हो गए थे मैंने कोई भी रेसिपी वगैरह आपके साथ शेयर नहीं किया है, इसके लिए बहुत बहुत सॉरी। तो यहाँ पर मैं आज के लिए बहुत ही बढ़िया सा rajma masala की रेसिपी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आएगी। तो यहाँ पर मैंने राजमा ले लिया है। राजमा में जो है वो तीन से चार किस्म के जो है वो राजमा मिल जाते हैं, लेकिन मैं यही यूज़ करती हूँ। आप देखिएगा आपको किसका टेस्ट अच्छा लगता है, आप वो राजमा जो है वो यूज़ कीजिएगा। यहाँ पर मैंने राजमा को जो है पाँच से छः घंटे के लिए मैंने भिगोने के लिए रख दिया था। देखिए फूल गए हैं ये। एक कप राजमा लिया है मैंने, तो ये फूल कर डबल हो जाते हैं। आप अपने अपने अकॉर्डिंग आप कितने लोगों के लिए बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पर राजमा ले लीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक कप राजमा लिया हुआ है, तो इसके अंदर पानी हम डालेंगे तीन कप जितना पानी, क्योंकि राजमा जो है वो पकने में टाइम लगता है, तो इस वजह से पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे, क्योंकि आगे भी हमें इसको और भी पकाना है मसाले के साथ। तो उस टेस्ट पर मुझे लगता है कि मैं कोई भी फिर एक्स्ट्रा पानी नहीं यूज़ करूँगी। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है थोड़ा सा, जितना राजमा के लिए ज़रूरी है उतना मैंने नमक डाला हुआ है। और मैं इसको लिड लगाकर तीन विज़िल जितना पका लूँगी। यहाँ पर राजमा जो है वो तीन विज़िल हो गए हैं, तो मैंने इसको ऑटोमेटिक विज़िल रिलीज़ होने के लिए छोड़ दिया है। एक मीडियम साइज़ की प्याज कट की है, थोड़ा सा हरा धनिया, तीन हरी मिर्च ली हुई है और तीन मीडियम साइज़ के प्याज जो है वो मैंने प्यूरी बना लिया है। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई के अंदर डाल दिया है एक table spoon oil, refined oil लिया है मैंने यहाँ पर, सूखे मसालों में लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर गरम मसाले लिए हुए हैं मैंने, जीरा, दो बड़ी इलायची और दो तेज़ पत्ते लिए हुए हैं मैंने, और इसको डाल दिया है मैंने ऑयल के अंदर। आप चाहे तो इसको घी के अंदर भी बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आप घी पसंद करते हैं तो आप घी में ज़रूर बना कर देखिएगा। यहाँ पर मैंने प्याज को ऐड कर दिया है, साथ ही साथ प्याज जो है वो अच्छे से पकाएंगे हम, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है हमें। इसके एडजस्ट जब ब्राउन होने लगेंगे उतना ही मुझे पकाना है यहाँ पर। अभी देखिए बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है ये। प्याज हमारा अच्छे से भुन गई है। मैं यहाँ पर ऐड करूँगी एक टीस्पून फुल अदरक लहसुन पेस्ट। मैं यहाँ पर घर का बना अदरक लहसुन पेस्ट ही यूज़ करती हूँ। इसको अच्छे से हम भूनेंगे पहले। अभी देखिए अदरक लहसुन अच्छे से भुन गया है, तो मैं यहाँ पर सूखे मसाले ऐड करूँगी। हल्दी पाउडर मैंने ऐड किया है हाफ़ टी स्पून, और मैं यहाँ पर दो टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर अगर आपको कलर अच्छा चाहिए, रेड कलर चाहिए, तो आप यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं किया है। मुझे नेचुरल कलर ही अच्छा लगता है, तो मैंने इस वजह से ऐड नहीं किया। आप चाहे तो ऐड कर लीजिएगा। और मैंने यहाँ पर एक टीस्पून फुल जो है यहाँ की धनिया पाउडर मैंने यूज़ किया है। धनिया पाउडर भी मैं घर पर ही बनाती हूँ। मैं यहाँ पर कोई भी मसाले मैं यहाँ पर बाहर से नहीं मंगवाती हूँ। गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च भी जो है वो मैं घर पर ही यानी कि चक्की में मैं पिसवाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने देखिए मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ टमाटर की प्यूरी। टमाटर नॉर्मल टमाटर मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे और मिक्सर में डालकर उसको ग्राइंड कर लिया है। तो यहाँ पर अभी मैं हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद जो है हमें इसको बिल्कुल ड्राई होने तक इसको अच्छे से पकाना है, क्योंकि हमारे टमाटर जो है वो पानी छोड़ते हैं, नॉर्मल है। तो इसका पानी सूखने तक हम अच्छे से इसको पकाएंगे। पहले लो फ्लेम पर पकाना है इसको। और यहाँ पर देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है, ड्राई हो गया है। तो इस स्टेज पर आप पर यहाँ पर नमक टेस्ट कर कर नमक ऐड कर लीजिएगा। तो अभी ये मसाला जो है हमने बनाया है, उस मसाले को जो है हमें ऐड करना है हमारे राजमा के अंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पर राजमा जो है हमारे अच्छे से गल गए हैं। तो यहाँ पर स्टेज पर मैं यहाँ पर मसाला जो है मैंने बनाकर तैयार किया है वो इसके अंदर मैं ऐड करूँगी, क्योंकि हमें इसको अभी पकाना है मसाले के साथ। आप चाहे तो कढ़ाई में डालकर भी पका सकते हैं, लेकिन प्रोसेस थोड़ा लंबा होगा, इस वजह से कुकर में ही मसाला डालकर पका लीजिएगा, जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पर मसाला मैंने डाल दिया है और कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डालकर इसको हिलाकर मैंने डाल दिया है। तो अभी मैं इसको अच्छे से पकाऊंगी तब तक कि हमारी ये जो पानी है ना इस पूरा सूख कर गाढ़ा होना जाना चाहिए। इसके अंदर मैंने यहाँ पर ऐड किया है तीन हरी मिर्च। अच्छे से मिक्स दे दूँगी मैं। मिक्स कर कर यहाँ पर मैं इसको लिड लगाऊंगी। लिड लगाने के बाद यहाँ पर इसको मैं चार से पाँच सीटी इसको पकाऊंगी। मेरे लिड की हालत देखिए क्या हो गया है, इसका पानी निकल रहा है तो मुझे पता नहीं क्या करूँ मैं। तो यहाँ पर देखिए मैश अच्छे से मैश हो गए हैं हमारे राजमा, अच्छे से पक गए हैं और इसकी ग्रेवी भी जो है वो गाढ़ी हो गई है। तो यह भी बिल्कुल परफेक्ट स्टेज है। तो मैं इसको यहाँ पर गरम मसाला ऐड करूँगी स्टेज पर हाफ टी स्पून। तो यहाँ पर साथ ही साथ मैं ऐड करूँगी, ये मेरा सीक्रेट टिप है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। एक टीस्पून मैंने यहाँ पर देसी घी ऐड किया हुआ है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है, इस, इस वजह से मैंने ऐड किया है। और हरा धनिया मैंने थोड़ा सा बारीक बारीक काट कर हरा धनिया डाल दिया है ऊपर से। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करूँगी मैं। तो यहाँ पर मैंने फ्लेम लो रखा हुआ था तो मैंने इसको फ्लेम बंद कर दिया है। अभी परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है हमारा rajma masala. बच्चों को भी बहुत बढ़िया लगता है, आप ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। मैं इसके साथ मैंने ज़ीरे के स्टीम राइस बनाकर तैयार करके रखा हुआ था, तो मैं इसके साथ सर्व करूँगी। बहुत ही मज़े के, बहुत ही लाजवाब लगता है, बच्चे भी आपके मांग मांग कर खाएंगे। आप ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। अगले रेसिपी के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह ताला हम सबको अच्छी सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, आमीन आमीन सुम्मा आमीन।
Bye Bye, Allha Hafeez.